नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल सुमन डेली ब्लॉग में। कल मैंने कमेंट्स रिसीव किया था दिवेश जी का। कमेंट्स में उन्होंने ये लिखा था कि how to set item rate party wise, तो कैसे हम पार्टी वाइज जो है आइटम रेट को सेट करते हैं वही आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सपोज़ कीजिए आपके पास कोई पर्टिकुलर आइटम है एंड आप 10 पार्टीज़ को वो आइटम सेल कर रहे हैं, बट आप 10 डिफरेंट डिफरेंट रेट से आप सेल कर रहे हैं, तो उसको कैसे हम टैली सॉफ्टवेयर में सेट करेंगे वही मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना है, मेरे वीडियो को आप लाइक कीजिए, जितना हो सकता है उतना मेरे वीडियो को शेयर कीजिए एंड वीडियो के राइट हैंड साइड पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं आप, उसको प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, इससे इन फ्यूचर आने वाली वीडियोस की अपडेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। एंड आप चाहें तो कमेंट्स भी कर सकते हैं, कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं डेफिनेटली ट्राई करूँगी कि उसका मैं रिप्लाई कर सकूँ, जैसे कि मैं आज इस कमेंट्स का रिप्लाई कर रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम करेंगे ये।
सबसे पहले हम गेटवे ऑफ टैली से एफ इलेवन प्रेस करके फीचर्स में जाएंगे, इन्वेंट्री फीचर्स में जाएंगे एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्वेंट्री फीचर्स ओपन हो गया। यहाँ से सेल्स मैनेजमेंट आप देख सकते हैं, यूज़ मल्टीपल प्राइस लेवल, इसको आपको यस करना है। यहाँ पे आपको देखिए कंपनी प्राइस लेवल शो हो रहा है, तो कंपनी प्राइस लेवल में आपको जिस जिस कंपनी के जिस जिस पार्टियों के जो है आपको प्राइस सेट करने हैं, उन सारे पार्टियों के जो आप पार्टियों के जो नेम है वो फिल करते जाएंगे। जैसे मैं आपको फॉर एग्जांपल दो तीन पार्टियों की दिखाती हूँ। खुशी इंटरप्राइज मैंने लिया है, यस ट्रेडिंग कंपनी मैंने लिया है, पॉजिटिव एंगल लिया है। आपको जितनी भी पार्टियों का ऐड करना है आप यहाँ पे ऐड करते जाइए और फिर ऐड करने के बाद आप इसको एक्सेप्ट कर लीजिए स्क्रीन को। फिर यहाँ से हम जाएंगे इन्वेंट्री इंफॉर्मेशन में हम जाएंगे। यहाँ पे आप देखिए प्राइस लिस्ट आपको शो हो रहा है, प्राइस लिस्ट आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगा। स्टॉक ग्रुप नेम, यहाँ पे जो लिस्ट है यहाँ पे आइटम की लिस्ट देख सकते हैं आप। यहाँ पे ऑल आइटम भी चूज़ कर सकते हैं और पर्टिकुलर आइटम भी चूज़ करते हैं। प्राइस लेवल आप देखिए यहाँ पे जो पार्टी नेम है वो आपको सेलेक्ट करना है। खुशी इंटरप्राइज का पहले हम सेट कर लेते हैं। एप्लीकेबल फ्रॉम आप जब से एप्लीकेबल करना चाहते हैं तब से आप एप्लीकेबल कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखिए प्राइस लेवल जो है खुशी इंटरप्राइज दिखा रहा है, यहाँ पे डेट दिखा रहा है कब से एप्लीकेबल है। यहाँ पे हम जो रेट है वो सेट कर लेंगे, basmati, cable, canopy, coconut oil, इस तरीके से आप रेट के कॉलम में जो भी रेट आपका है वो आप रख के यहाँ पे सेव कर लीजिए। अब हम एक और पार्टी का करके देख लेते हैं। आइटम ऑल आइटम रहेगा। प्राइस लेवल पे हम देख लेते हैं, यस ट्रेडिंग कंपनी का हम ले लेते हैं। देखिए यस ट्रेडिंग कंपनी का नाम यहाँ पे शो हो रहा है आपको। तो यहाँ पे बासमती रेट में डाल देती हूँ फिफ्टी रुपीज़। यहाँ पे केबल का हम रेट ले लेते हैं सिक्सटी रुपीज़। कैनोपी का रेट हम ले लेंगे one twenty and coconut oil का वन थाउजेंड। इस तरीके से जितने भी आइटम है सारे आइटमों का आप रेट यहाँ फिल कर लीजिए एंड सेव कर लीजिए। थर्ड पार्टी का हम कर लेते हैं पॉजिटिव एंगल। पॉजिटिव एंगल हम ले लेते हैं। यहाँ पे डेट एप्लीकेबल फ्रॉम ले लीजिए आप। देखिए यहाँ पे जो अंडर आपको दिखेगा, अंडर ग्रुप में आपको दिखेगा all item and price level में आपको दिखेगा पॉजिटिव एंगल एंड एप्लीकेबल जो आपने डेट डाला होगा वो तब से एप्लीकेबल होगा। सेम यहाँ पे प्रोडक्ट के जो है रेट आ जाएंगे। रेट का जो कॉलम है उस रेट के कॉलम में सारे प्रोडक्ट के जो है आप रेट अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कितना कितना रेट रखना है आपको। मैं यहाँ पे बासमती राइस का रख लेती हूँ यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ एंड यहाँ पे केबल का मैं रेट जो है वो फिल कर लेती हूँ सिक्सटी रुपीज़। कैनोपी का हम ले लेते हैं two fifty rupees and coconut oil का हम ले लेते हैं यहाँ पे रेट जो है सेवन हंड्रेड रुपीज़। इस तरीके से जितने भी बिलो आइटम्स है उसके रेट आप फिल करते जाइए, जितने भी प्रोडक्ट आपके हैं उसको फिल करने के बाद आप सेव कर लीजिए। अब ये हमने कर लिया। अब एक और हमें एक काम करना है, दो मेन जो काम होता है वो हमने कर लिया। अब हम क्या करते हैं कि पार्टी का लेजर ओपन करके वहाँ पे हमें सेटिंग करनी है। तो पार्टी का लेजर आप ओपन कर लीजिए, डी ए एल करके देखिए खुशी इंटरप्राइज का जो लेजर है वो ओपन हो गया है। एल्टर करना है हमें यहाँ पे, लेजर के अंदर अल्टरेशन करना है। तो प्राइस लेवल एप्लीकेबल आपको वही लेना है। खुशी इंटरप्राइज अगर है तो आपको खुशी इंटरप्राइज ही लेना है। अलग आप ले, अगर आप अलग लोगे तो वो रेट जो है वो गलत चूज़ करेगा। तो जो पार्टी नेम होगा सेम आपको जो लिस्ट ऑफ प्राइस लेवल है उसमें से सेम पार्टी नेम ही आपको चूज़ करना है। जैसे मैंने यस ट्रेडिंग लिया है तो प्राइस लेवल में आप देख सकते हैं यस ट्रेडिंग कंपनी ही लिया है। पॉजिटिव एंगल जो है आप प्राइस लेवल एप्लीकेबल में देखेंगे, मैं पॉजिटिव एंगल ही ले रही हूँ। इस तरीके से जो है तभी हमारा जो है रेट वो सेम पिक करेगा जो हमने सेट किया था पार्टी के अंदर जाके। तो इस तरीके से हम एक जो है सेल की एंट्री करके देख लेते हैं कि वो रेट सही पिक कर रहा है नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले मैं खुशी इंटरप्राइज का देख करके बताती हूँ आपको। यहाँ पे आइटम नेम में हम बासमती राइस ले लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे क्वांटिटी जैसे फिल की है, जो रेट है ऑटो पिक कर रहा है, यहाँ पे मुझे पिक नहीं करना है। जो रेट मैंने सेट किया था वहाँ पे प्राइस लेवल में जाके वही रेट जो है यहाँ पे पिक कर रहा है। कैनोपी का देखिए जैसे ही मैंने क्वांटिटी वन पीस डाला हंड्रेड रुपीज़ जो है वो ऑटो पिक किया है। इसी तरीके से थर्ड आइटम ले लेते हैं, केबल ले लेते हैं। जैसे ही मैं क्वांटिटी डाल रही हूँ देखिए फाइव हंड्रेड जो है कोकोनट ऑयल मैंने लिया है, जैसे ही मैं क्वांटिटी डालूंगी फाइव हंड्रेड रेट जो है वो पिक कर लेता है। केबल का जैसे हमने वन पीस डाला ऐसे टू हंड्रेड जो है रेट ऑटो पिक कर रहा है। तो इस तरीके से आप सेट करके एंट्री करेंगे तो आपको रेट डालने की ज़रूरत नहीं है, ना ही रेट को आपको याद रखना है। इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं। यस ट्रेडिंग कंपनी का हम देख लेते हैं। इसमें बासमती राइस का देखिए वन क्वांटिटी मैंने वन के जी डाला, जैसे ही मैंने वन के डी के जी डाला फिफ्टी रुपीज़ जो है यहाँ पे देखिए आप फिफ्टी रुपीज़ डिफरेंट रेट इसने सेलेक्ट किया है। कैनोपी में भी देखिए वन पीस डाला है, वन ट्वेंटी इसने पिक किया है। केबल में भी देखिए वन पीस मैंने डाला है और रेट जो है सिक्सटी रुपीज़ पिक किया है। कोकोनट ऑयल देखिए, तो इस तरीके से आप भी सेट कर सकते हैं। एक और पार्टी का हम देख लेते हैं, पॉजिटिव एंगल का देख लेते हैं, बासमती राइस ले लेते हैं। बासमती राइस का देखिए वन के जी का रेट जो है टू हंड्रेड पिक कर रहा है, डिफरेंट पिक कर रहा है। केबल वन लिया है सिक्सटी रुपीज़ के अकॉर्डिंग। कैनोपी हमने वन पीस लिया है टू फिफ्टी के अकॉर्डिंग। जो हमने रेट सेट किया था वही रेट यहाँ पे पिक कर रहा है। Coconut oil one seven hundred rupees के अकॉर्डिंग लिया है। तो इस तरीके से आप भी जो है रेट सेट करके एंट्री कर सकते हैं।
तो चलिए देख लेते हैं एक बासमती राइस का मैं लेजर ओपन करके आपको दिखाती हूँ, अगर आप देखना चाहते देखिए तीन डिफरेंट पार्टियों से हमने आ, को हमने रा, राइस सेल किया है, बासमती राइस, खुशी को, यश को, पॉजिटिव को। आप रेट यहाँ पे देखिए हंड्रेड रुपीज़ दिखा रहा है, फिफ्टी रुपीज़ दिखा रहा है, टू हंड्रेड। देखिए थ्री मल्टीपल रेट आपको दिखा रहे हैं, तो यही रेट हमने वहाँ पे सेट किया था, तो डिफरेंट डिफरेंट रेट जो है यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरीके से हम दूसरे आइटम का देख लेते हैं। कोकोनट ऑयल का देखिए जो पार्टी है डिफरेंट डिफरेंट है, खुशी, यश, पॉजिटिव है, बट रेट भी आप देखेंगे different different, five hundred, one thousand and seven hundred. आपको रेट जो है तीनों रेट, तीनों की जो रेट है डिफरेंट शो हो रहा है। इस तरीके से कैनोपी का हम देख लेते हैं स्टॉक। कैनोपी में देखिए आपने हमने सेल सेम पार्टी है, तीन अलग अलग पार्टियां हैं एंड तीन अलग अलग आपको जो रेट है यहाँ पे शो हो रहे होंगे, हंड्रेड रुपीज़ एंड टू हंड्रेड इस तरीके से। नेक्स्ट आइटम हम देख लेते हैं, केबल का हम देख लेते हैं। देखिए तीनों पार्टियां जो हैं वो अलग अलग हैं एंड रेट भी इसका आप देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट रेट है, टू हंड्रेड है, सिक्सटी है, अगेन सिक्सटी है। तो इस तरीके से आप भी जो है रेट को सेट कर सकते हैं, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता, बस आपको थोड़ा सा केयरफुली इन्वेंट्री इंफॉर्मेशन को आपको जाके फील करना होता है, प्राइस लेवल क्रिएट करना होता है एंड प्राइस लेवल क्रिएट करके पार्टी में जाके आपको सेम केयरफुली वही प्राइस जो लेजर आप क्रिएट कर रहे हैं उस सेम लेजर को आपको वहाँ पे पिक करना है। तो आप इस तरीके से पार्टी वाइज जो है आइटम रेट सेट कर सकते हैं।
आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो मेरे चैनल को आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। Thank you.